आ कि पटना आवा तला अब हमनी सब आ रहा लिए अवा पटना 16 जुलाई के ज्ञान भवन में आवा एक बार फिर शुला, 16 जुलाई के ज्ञान भवन पटना तरी नेउता देवे अली आवा सब लोग क्या आवे के आवा और उकरा लेली वीडियो के नीचे लिंक हवा सब लोग भर्द जल्दी से मिलवई पटना में 16 जुलाई के ग्यान भवन पटना में का हो, का हाल चाल सब चका चाक तु सब कहा ही तराला आना कि पटना आवा त लब हमनी सब आर लिया हो पटना 16 जुलाई के ग्यान भवन में हवा एक बार फिर सुल्ला 16 जुलाई के ग्यान भवन पटना तरी नियोता देवे अलिया वा सब लोग क्यावे के हवा और उकरा लेली वीडियो के नीचे लिंक हवा सब लोग भर्द जल्दी से मिलवई पटना में सोलह जुलाई के ग्यान भवन पटना में का हो का हाल चाल सब चका चाक तू सब कहा ही तराला नमस्कार बचवालो का हाल चाल वा आरहाल वानी पटना मा तो अब मिलाल वानी पटना में पटना में मुलाकात होगी आप सभी से और पटना में कब मुलाकात होगी तो भाईया याद रख लीजेगा 16 है जुलाई को 16 जुलाई को पटना में तरीके से मुलाकात होई और चर्चा होई और डिसकेशन होई सो रवा के पहुचलवानी पहुचना जरूरी है बिना पहुचे तो काम बनेगा नहीं फिलहाल आईए डिसकेशन करते हैं आज हमारे SSC CGL GKGS इस सीरीज का परंतो GKGS सीरीज का इससे पहले की डिसकेशन करें दोस्तो अड़ा 24-7 एप जो आपको देता है दुनिया भर के फायदे उस दुनिया भर के फायदे वाले एप को मात्र एक क्लिक से आप डाउनलोड कर सकते हो जिसकी लिंक दी हुई है आपके कॉमेंट सेक्शन में तो कॉमेंट सेक्शन में जो लिंक दी हुई है ना उस पे क्लिक कीजिए क्लिक करने के बाद अडर 24-7 एप डाउनलोड कर लिजिए तो आपके कॉमेंट सेक्षिन में जो लिंक है उसको देखो ब्लू कलर वाली उस पर क्लिक करके से डाउनलोड कर लो करेंट अफेर्स फ्री में जॉब अलर्ट डेली कोई सब्जेक्ट वाइस कुईज मैगजीन पावर कैप्सूल नोट्स आर्टिकल्स वीडियो यह सब कुछ मिलेगा आपको पूरी तरह से फ्री ओफ कॉस्ट तो आप लोग बिल्कुल जॉइन कर लीजेगा और आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ करके दोस्तों इस तरह से हम आपको पीडिएफ भी दे देते हैं हमारे एप के अंदर ही तो आप लोग यह पीडिएफ ले लीजेगा फिलहाल आगे चला जाया और आगे पढ़ना शुरू किया जाया तो आप पाएंगे कि भया हमारा पहला क्वेश्टन यह है कि e-commerce store flip card के सहसंस्थापक इन में से कौन है इतना कहना चाहता हूँ कि Appleṣal कर लो एप हटा लो एक बार आन्यंस्टॉल करके फिर यहां डाउन्लोडिंग लिंक से रिंस्टॉल कर लो रिंस्टॉल करने के बाद community के अंदर फिर जाओ और ग्रूप पर पहुंचो और वहां जाने के बाद जब download वाली link है उस पर click करके रूख जाना थोड़ी देर तक अपने आप दिखाएगा फिर अपने आप चाहे जहां भेज लेना ठीक है थोड़ा भी ग्लिच है चलो अब देखो ठीक नब e-commerce store flip card के सहसं स्थापक इन में से कौन है भाई या फिलिप कॉर्ट को कब शुरू किया गया था जल्दी बतावा का 2008 में शुरू किया गया था इसको 2008 में एक e-commerce company जिसका नाम है flip card क्या इसकी शुरूआ की गई थी तो दोस्तों इसका सही answer क्या हो जाएगा इसका सही answer हो जाएगा बिनी बंसल आपको सुन करके लग जरूर रहा होगा कि ये जो बिनी बंसल है ये बिनी बंसल कोई लड़क की थी आगे बढ़ा जाए तो एक और प्रशन आपके सामने रखते हैं बताईये जल्दी से देवी निशुम्भा सुदिनी का मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया था निशुम्भा सुदिनी अच्छे ने को निशुम्भा सुदिनी का मतलब यह है कि मां काली का एक पर देवी नहीं लिख रहा है काली मां का पूरा समान कर रहा हूं इसलिए मां काली अमन तो काली मां टेंपल और कौन से साशकों ने बनवाया था इसे अच्छा मैं आपको एक बात बता दूए कहां बना हुआ है तो यह भी जान लो तंजवूर में बना हुआ है और परियल चोलाज ने बनवाया तो देवी निशुम्भा सुधनी का मंदिर इससे पहले कि आप लोग देख पाएं हम चाहते हैं कि आप लोग जल्दी से दर्शन करें देवी निशुम्भा सुधनी के यह देखे यह है देवी निशुम्भा सुधनी जो आपके सामने मौजू और आप तो जानते ही हैं देवी निशुम्भा सुधनी के बारे में और क्या ही कहा जाए शांदार आगे बढ़ा जाए तो आप पाएंगे कि ये मंदिर है एक बहुत ही शांदार सा और ये बहुत ही शांदार सा मंदिर काली अमन मंदिर के रूप में और देवी निशुम्भ विभू शिताम शर्णागत दिनार्थ परित्राय पारायने सर्वस्याति हरे देवी नारायनी नमोस्तते तो ये एक निवेदन हैंसे मुझे बीच का स्लोक जरू थोड़ा सा भूला हुआ है बाकी आगे वर्दी बताए जली से कौन सी नदी है जो अधिक्तम देशों से हो करक गुजरती है एक क्वेस्टन हमारी दिपांजली यहां पर स्टूडेंट है वो पूछ रही है कर रही है सर बनारस कब आएंगे बनारस बाबू आया नहीं जाता हमारे हैं माननेता है कि बनारस ले जाया जाता है तो हसी मजाग की बात से परे जरूर आएंगे बनारस तो एक चलिए अंगर जब भी अबतायेजियंगे जरोड आशरतो अनका आशरतोस ऑनबरेशी से आप लोग तो जानते हैं तो आशरतोस सर को भी बताएंगे אiation फिर हम और अशतोस सर बनारस की गलियों में झरूर एक बार वहां रामनगर में कोई लसी फेमस है रही और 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 शायद कोई पान फेमस है पान वैसे तुम्हें नहीं खाता लेकिन जब कहीं किसी जगह का सपेशल हो भाई घुझाय टैग ही मिल गया जिस चीज को तो खाना तो बनता है हलागि वहां कि पान को जिआ टैग नहीं मिला लेकिन हम बता रहे हैं खाने वाली चीज है न कह रह ये दानूबे नदी ये डन्योब या दानूबे नदी जो है योरप की नदी है भाईया और योरप में बहुत सारे देशों से होकर गुजरती है आस्ट्रिया की राजधानी वेना इसी नदी के तट पर है तो एक काम करें इस नदी को देख ले क्या अरे ये देखिए मैप आगे की ओर बढ़ती है और ये देखिए इस तरह से ये दानूबे वियना इसी के तट पर है आगे चल करके आप पाएंगे कि बुदापेस्थ जो हंगरी की राजधानी है वो इसी के तट पर है आगे चल करके आप पाएंगे कि सर्भिया की राजधानी बेलगरेड इसी के के तट पर है और आगे चल करके आप पाएंगे कि बहुत महत्पूर्ण से शहर जैसे की मैगुरेल निकोपोल यह सब इसी के तट पर है और यह गिरती कहां है तो यह गिर जाती है काला सागर में किसमें गिरती है यह डानूबे डेल्टा बनाते हुए काला सागर में गिर जात कि आगे बढ़ा जाए ठीक है आगे चलिए आगे चल करके एक साधारन बैटरी में निमलिखित में से कौन सारा सायन होता है शीवानी परमार कर यह सरा आप हमारे पड़ोसी हैं इंदौर कब आओगे हरे आपको बता है हम पड़ोसी नहीं मद्रदेश में आपना कंफ्यूज क क्या है तो देखिए जैसे यह है दिल्ली हमारा अभी दिल्ली से इंदौर आना है तो दिल्ली से इंदौर यहां आना पड़ेगा लेकिन हमारे घर जाना है ना तो दिल्ली से ऐसे मद्ध प्रदेश में यहां जाना पड़ेगा तो अब हम दिल्ली से चाहे इंदौर चले आ समराट क्या है तो दोस्तों यार रख लिना किंग ऑफिमिकल्स कि से और को नहीं ह 2 एस ओ फोर को किसको कहा जाता है king of chemicals ह 2 एस ओ फोर को तो एस टो एस ओ फोर यह हो गया हमारा sulfuric acid आगे बढ़ जाया जाए एक और प्रशन चर्चा कर लिया जाया उसकी भी यह देखिए एक तरफ दूसरी तरफ बैटरी है न और यह पूरा एक सिस्टम है जिसका हमने बना करके दिखा दिया आपको बताई जल्दी किसे वास्तु शिल्प का राजा कहा गया क्योंकि उसके साशनकाल में विश्व मुगल सामराजी की कलायवम सल्सक्रिति के अज्दूतीय विकास का गवाह बना मतलब कौन था वक्ती जिसने बनाया ताजमहल हम और मूती मसजद यह बन्वाई आगरा में लाल किला लाल किला जिसे कहा जाता है रेड फोर्ट रेड फोर्ट और जामा मस्जिद बनवाई उसने दिल्ली में तो रेड फोर्ट और जामा मस्जिद उसने दिल्ली में बनवा दी ठीक है ना रेड फोर्ट और जामा मस्जिद उसने दिल्ली में बनवा दी ताज महल और मोती मस्जिद उसने आगरह में बनवा दी तो किसे वास्तुशिब्प का राजा कहा जाएगा बिलकुल सही शहाबुदीन बेग मुहम्मد खान खुर्रम एक दो फिर से सुनिए शहाबुदीन बेग मुहम्मद खान खुर्रम और्फ शाह जःहां अकबर तो अकबर को क्या कहते हैं अकबर को कहते हैं जलालुदीन बेग मुहम्मद फिर उसके बाद आया जहांगीर इसको क्या कहते हैं नुरुदीन बेग मुहम्मद फिर उसके बाद आया शाह जहां इसको कहते हैं शहाबुदीन बेग मुहम्मद और उसके बाद आया से वर्ष में शाह जहाने राजधानी आगरा से दिल्ली ट्रांसफर की थी कौन बता सकता है आगरा टू दिल्ली राजधानी कौन से वर्ष में ट्रांसफर की थी इसने शाह जहाने चलो चलो आगे बढ़ा जाए आगे चलके एक और प्रश्ण है कौन से बैंक की स्थापना मुथाया चिदंबरम चेटियार के द्वारा चेन नहीं में 1937 में की गई थी मिश्टर श्याम कह रहे हैं कि उडिशा में जरूर आईएगा अरे अब तो मतलब आप लोग ऐसे इन्वाइट कर रहे हो हमको ऐसे लग रहा हो कि बस अब मैं क्या बताओं ऐसा लग रहा है कि मैं एकदम फिल्म स्टार हो गया हूँ तो धन्यवाद बहुत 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 उड इसा इसा में वडीशी डांस से ले करके और वहाँ की जनजाती के यहारों से लेकर के खूब सूर टी तक भीधर नीरक समील तक और चिलका के जील तक और फिर उसके बाद अगर के लितले देखा जाए संस्कृतिक रूप से तो फिर ब्लैक पगोड़ा को को देखे बीना कैसे रह सकता है इंसान जगनात पूरी मंदिर को देखे बीना कैसे रह सकता है तो सही एंसर क्या हो जाएगा सही एंसर हो जाएगा भाया इस 1937 वाले का इंडियन Overseas Bank इंडियन Overseas Bank की स्थापना हुई थी 1937 में और यह देखियो overseas bank का आ गया देखो इसकी अच्छा एक बात उदाईए सेशन को शेयर करने का आप लोग क्या हमसे पैसा लेंगे अभी तक इसको 1000 प्लस हो जाना चाहिए और सेशन को शेयर करने का आप लोग हमसे पैसा भी लेंगे क्या मनदभ डर लगने लगा है चलो बताओ जल्दी जब कोई भी दाब एक तरल पदार्थ पर लगता है तो परिवर्तन बिना किसी नुकसान के द्रव के प्रतेक भाग में प्रेरित होता है और ये जो प्रतेक भाग में प्रेरित होता है जल्दी से बताईए कौन सा कानून इस घटना की व्याख्या करता है कौन सा कानून क्या कौन सा नियम कौन सा नियम है जो इसके बारे में बताता है जल्दी बताएं फटा फट से जल्दी बताईए जल्दी बताईए क्या होने वाला है सही उत्तर इसका कि एक मिटेट एक मिटेट लेक्चर में चलिए जल्दी बताइए देखो वह या हुक लो बर्नॉली लो एवोगेड्रोला यह कौन सा लो होता है इसका सही अंसर देखिए देखिए ध्यान दीजेगा इसका सही अंसर क्या होने वाला है ये भी बता देता हूं आप सभी को रुको यार आज कलना ट्रेने इतनी लेट चल रही है कि घर वाले कहीं जा रहे है ना छोटे बच्चों को लेकर समस्या खड़ी हो जा रही है यार बताइए मतलब अब यह सोचिए कि छोटे बच्चे को लेकर ट्रेवल करना और ट्रेन 6 गंटा लेट है अब ऐसा थोड़ी न बड़ी समस्या का विशाय बन जाता है जस्ट अ मिनिट बस एक मिनिट दे दीजे उसके बाद हम लोग डिसकस कर लेते हैं चली बढ़ते हैं आगे आगे बढ़ते हैं देखो वह एक बात बताएं जो तरल होता है वो तरल से कैसे लगता है यह तो याद रखेगा पास्कल का नियम यह जो पास्कल का नियम होता है इंपॉर्टेंट अब कैसे समझोगे देखो मेरा यह कहना है कि मान लीजे जब कभी भी आप किसी लिक्विड के माध्यम से प्रेशर नीचे लगाने कोशिश करते हो ना तो लिक्विड हमेशा हर दिशा में उस प्रेशर को बराबर ट्रांस्मिट करता है एक बहुत अच्छा सा कॉंसेप्ट है आप लोगों ने सुना होगा उसका इन कॉंसेप्ट को कहते हैं हा हाइड्रॉलिक्स कहते हैं तो यह जो हाइड्रॉलिक्स का कॉंसेप्ट है ना हाइड्रॉलिक्स का कॉंसेप्ट इसी पास्कल के नियम पर काम करता है अब सोचो हाइड्रॉलिक्स का यह जो नियम है हाइड्रॉलिक्स का नियम अगर पास्कल के नियम के हिसाब से काम करे तो को हर दिशा में बराबर प्रेशा्रानज्मिट करता है उसकी एफई लगा होगी इसका मतलब यह है जो डिस्क ब्रेक होते है हो ड्रम ब्रेक से जबंगे ब्रांज से जाधा अच्छे होंगे ठीक है आगे चला जाए एक और प्राशन है सुप्रीम कोर्ट ने भारती समिधान के अनुच्छत कौन से के तहत इंटरनेट को मौली का धिकार घोशित किया ठीक है बता देंगे जी आई टैक क्या होता है रोगो थोड़ा जल्दी बताओ जी आई ह प्राइम बतादेंगे फिलाप इसके बारे मटाओ सुप्रीम कोट ने भारती समिधान के कौन से अनुच्छत के तहत इंटरनेट को मौली अधिकार घोशित किया है अब इंटरनेट मौली का धिकार हो चुका है type to internet is a fundamental right आर्टिकल 19 के तहत ये मौली का धिकार है और मैं आपको केरल में केस हो गया था केरल में एक लड़की ने 2020 में ओनलाइन क्लास ना कर पानी की वज़े से सुसाइड कर लिया था केरल की सरकार ने इसको तुरंट संग्यान मिलिया और कहा पढ़ाई बाधित नहीं होनी चाहिए इंटरनेट की वेवस्था हर जगह चले, के फॉन करके उन्होंने योजना चलाई थी, के फॉन, इसको कहते हैं केरला फाइबर आप्टिक्स नेटवर्क, और ये के फॉन योजना के तहट उन्होंने सभी के घर में आप्टिकल फाइबर केबल कनेक्शन से इंटरनेट वाइफ वाई बिठाने की बात कही थी अब ये बात पता नहीं कितनी सहीं कितनी नहीं के फॉन के तहट कितना काम हुआ है लेकिन आर्टिकल 19 के तहट फिर इसे फंडमेंटल रा इट से समझ रहाट तो यह इंप्टरिन्ट हो गया अच्छı आगे चले तो आगे चल करके एक और प्रशन आथा सवतंत्र भारत के पहले राश्रपती कौन थे सदू है ये प्रें नहीं सरल तम है और यहींपर हम आपको एक द्ट्रिक दिया करते हैं ना क्या कहा करते हैं कि राजु की राधा जाकर गिरी फकुरुदीन रेड़ी की जेल में तब राम शंकर नारायन ने अपनी कलम से प्रतिभा प्रनब कोबिंद्वा मुर्मू लिखा नारायन ने अपनी कलम से प्रतिभा प्रनब वा कोबिंद्वा मुर्मू लिखा कोबिंद्वा क्या लिखा मुर्मू अब देखो यहां पर कितना बढ़िया है राजू का मतलब राजेंद्र प्रसाद जी राधा मतलब सरुपली राधा कृष्णन जाकर मतलब जाकिर हुसैन वीवी गिरी फकरुद्दीन अली ऐहमद, नीलम संजीव रेडी, ज्यानी जैल सिंग, राम स्वामी वंकर रमन, शंकर दयाल शर्मा, के एर नाराइनन, एयुए अपे जी अब्दुल कलाम साहब, प्रतिभा देवी सिंग जी पाटिल, प्रणव मुखर जी जी और कोबिं जी और जी देखे ना तो यह याद रखोगे राजेंदर प्रसाद जी जो थे राजेंदर प्रसाद जी दो बार भारत के राष्ट पती रहे थे और आज तक दो बार सिर्फ एकी व्यक्ति भारत का राष्ट पती रहा है और वो है हमारे प्यार से कहे जाने वाले बाबुजी क्या ना स्क्रीन शॉट ले लोगे तो यह आपको याद रहेगा कि राजु की राधा जाकर गिरी फकुरुद्दीन रेड़ी की जेल में तब राम शंकर नारायन ने अपनी कलम से प्रतिभा प्रणव कोविंद को मुर्मू लिखा याद रहेगा ये बताए सबी लोग हां यह ना बता उताओ चलो आगे बढ़ते हैं यह है राजिंद प्रसाद जी अब आगे चला जाए एक और प्रशन है बताए निम्ण में से किस प्राधिकरन ने पी पी आर टी एम एस राजनीतिक दल पंजीकरन ट्रैकिंग प्रवंधन प्रणाली का शुभारंभ किया पार्टी इस रि कौन व्यक्ति है जिसने इस प्रणाली का शुभारंभ किया हो छो लुदिति State और पांजीकरन ट्रैकिंग प्रवंधन प्रवंधन प्रणाली का जो शुभारंभ है और मकिसके द्वारा किया गया था भारत के चुनाव आयोग द्वारा तो कोई दल नहीं है election commission of इंडिया हमारे सम्विधान के part 15 के अंदर लिखा हुआ है और आप सभी लोग जानते है कि पार्ट 15 के अंदर जो हमारा समिधान चुनाव आयोग कुनहित किये हुए है वो 324 से लेकर के 329 ए तक शामिल है 329 ए तक क्लियर हो गया चलिए अब आगे बढ़ें आगे बढ़ा जाए तो एक और प्रशन आपके सामने डिसकस करेंगे बताए अच्छा प्रशन आपके सामने डिसकस करें इसी अगा रियल टाइम ट्रैकिंग प्लेटफॉर्म पॉर प कौन सा रसायन मौजूद होता है बताइए जल्दी है कि सिर्का में कौन सा रसायन मौजूद होता है कौन सा रसायन मौजूद होता है तो सिर्का भया अब बात बताए ये सिर्का क्या है सिर्का का मतलब ही होता है डाइल्यूट एसिटिक एसिड क्या कहते हैं इसे डाइल्य होने तो यह वाला है कुछ और नहीं तर्फ्यूरिक एस सारी एक पर रोए तानाय कैसी सल फ्यूरिक तो हमने अभी बैटरी वाले को टिक मारता अथनाय एक असे रोने वाला है तो यह होगा क्लिएर आप लोगो भाया रोशी कोई दिकत है यह देख लिए जिए चीch3 coo h तो molecular structure देख लो देना हो तो ठीक है molecular structure नहीं तो ठीक है कि आना हाँ एक question है जागुरती बेन मिश्रा पूछ रही है की सर यह बताई एक्जाम में हिन्दी इंग्लिष में ऑप्षिन रहता है कि नहीं रहता अरे या तो एक्जाम के अरे आप में से कोई बीना से है क्या मद्ध्रदेश में बीना से जल्दी बताओ कॉमेंट करना है इस क्लास के बाद अगर कोई मद्ध्रदेश में बीना से है तो जरूर कॉमेंट करिए आगे बढ़ा जाए तो यह बताइए निमलिखित में से कौन सा अमल चीटी के डंक मे मौलत हुता है यह देखे चीटी है यह यहीं जीटी है अरे ही थोड़ा सा बैग्राउंन काला होने वाई दिखने ही रही तो नहीं हो जाता है ठीक ना काट देती है टो यह रेड कलर से हो जाता है तो यह जो काटने पर रेड कलर से हो जाता है ना वो रेड कलर से इसलिए होता है क्योंकि चीटियों के अंदर होता है फॉर्मिक एसिड अच्छा जैसे मैलिक एसिड है तो मैलिक एसिड कहां सेव में पाया जाता है फॉर्मिक एसिड है तो फॉर्मिक एसिड कहां पाया जाता आउन टीजों को आया है कि वहां कियात देना ही है कुछ न बताइब सब्सक्राने। क्या होने वाला है इसका सही उत्तर तो देखो दोस्तों एक बात सही है चंद्रमा का एक्जोस्फियर कहा जाता है इसे इसे लुनार एक्जोस्फियर कहते हैं ए आंसर सही होगा इसका ना चंद्रमा का स्ट्राइटोस्फियर थर्मोस्फियर ना इंडोस्फियर यह चंद्रमा का एक्जोस्फियर यानि चंद्रमा के बाहर मौझूद चलो एक काम करते हैं फोटो के माध्यम से आपको बताते हैं यह देखिए सूर्य का प्रकास जब पढ़ता है तो चंद्रमा के बाहर यह गैसी आवरण जो मौझूद है नीले कालर का दिखने लगता है हलाकि चंद्रमा की सता है आपको सफेद दिखती है चंद्रमा के बाहर वायो मंदल कुछ नहीं है लेकिन बस गैसों का एक छोटा सा आवरण जरूर मौझूद है ये चोटा सा आवरण लूनार एक्जोस्फियर कहलाता है और कई बार यह जो लूनार एक्जोस्फियर है ना इस लूनार एक स्फियर को एक शब्द कह दिया जाता है इसे कह दिया जाता है लोनो स्फियर क्या कह देते हैं इसे दोस्तों तो याद रखेगा इसे लोनो स्फियर कह देते हैं तो ये क्वेश्चन भी एक्जाम में पूछा गया है और इस क्वेश्चन के बारे में भी एक्जाम में एक्जा नदी निम्न लिखित में से कौन से देश में बहने वाली नदी नहीं है केनिया में एजिप्ट में अलजीरिया में कि तंजानिया में यह चीज का हम है ना यह चीज का हम यहां पर एनिमेशन नहीं सेट कर पाए तो यह पिक्चर की पिक्चर यहां पर आ गई बताओ जल्दी स से किस देश में बहने वाली नदी नहीं है केनिया में एजिप्ट में अलजीरिया में में भर में तो लोगों के पास पहुंचनी ही चाहिए ना अब अगर भारत भर में आप उसकी पहचान लोगों तक पहुंचाना चाहते हो तो उसके लिए क्या तरीका है तरीका यही है कि उसको जी आई टेक दे दो मतलब आपने उस जगह की उस चीज को फेमस कर दिया कहा कि यार यहाँ पे मनीपूर में ब्लैक राइस पाया जाता है जिसका नाम है चक हाओ मनीपूर के ब्लैक राइस चक हाओ को हमने जी आई टेक दे दिया कि मतलब ब्लैक राइस मनीपूर का बड़ा फेमस है गोरक पूर में टेरा कोटा की बहुत चोटी-चोटी मूर्तियां बनती है हमने GI Tag Tour में टेराकोर्टा की मूर्थियां बड़ी अच्छी है तो कोलहापूर में चपलों को GI Tag दे दिया गया कि कोलहापूर की चपले जो stylish कोलहापूपूरी चपले मनती हैं वो बड़ी फेमस हैं तो इस तडर यसे चपल को जी आई टेक दे देना खाने पीने की चीजों को जी आई टेक दे देना मूर्तिकला को वस्तुकला को शिल्पकला को जी आई टेक दे देने से मतलब कि हम उसे फेमस कर रहे हैं क्या कर रहे हैं हम उसे हम उसे फेमस कर रहे हैं तो चलो फिलहाल तो यहां तक हम लोगों ने समझ बाती है उपों आप देख रहो न यूगांडा यूगांडा के बगल में यह देश कर दीक यह है केनिया है eithiopia से black pine Castle right nil river Nooon river Donno middle of Sudan में फिरिये नादी के नाम से रही है और एजिप्ट में एजिप्ट की दाहिनी तरफ और दक्षनी गोलार्द में बाईं तरफ विक्षेपित हो जाती है बताइए बताइए उत्तरी गोलार्द में दाहिनी तरफ और दक्षनी गोलार्द में बाईं तरफ विक्षेपित होती है आप सभी लोग जानते हो यह एक तरह का सेंट्रिफ्यूगल फोर्स ह कि ना सैंतन राय गुपता करें आसाम के गमोशा टॉवल को भी जी आइट मिला हाँ गमोशा को मिला हुआ है गमोशा भी कहते हैं नौर्थ इंडिया उसको गमोशा कह दिया जाता है ठीक है अहां तो क्या सही अंसर होगा इसका इसका सही अंसर हो जाएगा कोरियोलिस फॉर्स जो कोरियोलिस फॉर्स होता है ना ये कोरियोलिस फॉर्स है इंपॉर्टन चीज और कोरियोलिस फॉर्स कहें इंपॉर्टन है कहें कि कोरियोलिस फॉर्स है जिसकी वजह से ऐसा हो पाता है कि हवाएं ये देखिए दाएं बाएं तरफ चलती हैं देख रहा है ना बिनोद फाय कैसे चलती है इधार देखू एधार से ये धाय तरफ हों या सचल रहे हैं इधर से बाइधे तरफ हवाएंसे चल रही है दाय वाइं तरफ हाएं अईसे जल्धाराइब है आठेख लमाराय कैसी चल रही है समझ पा रहे हो प्रित्वी है दोस्त प्रित्वी ठीक है चलो आगे बढ़ा जाए आगे बढ़ें तो आगे बढ़ करके और डिसकेशन करते हैं जो जरूरी होगा जरूरी वाला ये है कि बताइए आग कवा हिस्सा जो तंत्रीका संकेतों में किसी वस्तुकी छवी के रूप पंत्रन के लिए जिम्म्यदार होता है बता यह centripetal जो होता है na centripetal का opposite होता है centrifugal centripetal is towards the center centrifugal is away from the center or centrifugal is a kind of pseudo force that cannot be seen but can be felt the simple thing is inertia suppose you are traveling in a bus and suddenly if the bus driver applies the brake you will definitely board on towards the forward side and the moment he accelerates you'll get down towards the back side why does this happen it happens because of the inertia being disturbed anybody remains in motion or rest until the force is applied on it make it an archangrizi bolein ha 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 philhaal is ka sahih answer kya hai to philhaal is ka sahih answer ho jayega bhaiya retina henna chavi ke rupantran ke liye to ye dek lije ga ye jo retina henna isi retina maya karke photo banty hai abogar maan lije is ke pahle he he ben jayi toh pahle he ben jayetose myopia get a and it's ke baad me jagar banit to say kya kebhe he has a kya kebhe he has a kya kebhe he has a hyper metropia toh yaad rakhlena dosto hikana yaad rakhlena abhi aage chal karke is say हम लोग बाते करेंगे चर्चा करेंगे पहले बन जाए तो क्या कहलाता है ये संकेतों में किसी वस्तुकी रूपान्थरण के लिए जिम्म्मधार रेटीना ही न रेटीना ही तो ऐसा करता है कौन करता है ऐसा ऐसा रेटी नाइसा करता है अच्व एतों सब्सक्रणय किसके रूपए जाना जाता है भूमत रेखंव गर के ढूलत क चलो बता हो जो कि ऑना का नो हम क्या कह रहे थे हम ये कह रहे थे कि यहां पर यह हमारी भूमत रहे comedian आपको एक चिला चिला नहीं पढ़ा पार है उर्जा इसलिए कम लग रही है क्योंकि आज इलाइची खाली हो गला पकड़ा हुगा है तो जहीं से जोर से बोलते खाल से लगती है और इलाइची खाही लेता इंसान की मतलब थोड़ा गला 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 तो खेर क्या ही है मुझे महग क्षान्स के समानांतर और अक्षान्स के बढ़ा तो एक और प्रशन अपके सामने रख देता हूँ बताइए मुझे भारत पर साशन करने वाला पहला मुस्लिम वंच कौन सा था गुलाम है तुकलग है लोधी है खिलjit है बताई memb Australia अरे गुड़ खाए तुमसे लोदी अब सोच हों कि जूड़ खाये तुमसे लोदी का मतलब क्या है इस पारलल्स आफ student का मतलब होता है अक्षांस रिखाएं जो समनांतर रिखाएं होती है अठीक से शलस बताओ बताओ हाँ अन्नु चौधरी करें सर एक भी बार ना बताया कब आओगे जैपूर अभी अब जैपूर यार थोड़ा क्या बताएं कब आएंगे तो भारत पर साशन करने वाला पहला मुस्लिम वंश कौन सा था तो पहला मुस्लिम वंश हुआ करता था और उसे हम लोग कहते हैं सलेव डाइनस्टी देखो चाहे इसे सलेव कहो चाहे इसे दास चाहे इसे गुलाम कहो चाहे इसे ममलूक ये बात बराबर ही है और तो और इसी वंश को इलबारी वंश भी कहते हैं और इसी वंश को कहते हैं इसी वंश को कहते हैं शम्शी काहे कि सम् तो इलबारी और मम्लूक इसलिए क्योंकि मिलिटरी के लिए पर्चेस लेव है गुलाम और दास और स्लेव का मतलब एकी दास हिंदी गुलाम उर्दू और स्लेव अंग्रेजी आगे बढ़ा जाए तो एक और प्रश्म बता यह मुझे अब यह अरे मैं इससे पहले की बताओ क्या चल रहा था उस समय पर इन्देखिए आप यह देखे रूमन इंपाइर था यहां यहां आरब यहां देखिए आप उडिशा के पास जब पहुंचते हैं तो ओड्रा के पहले सुम वंशी भी साशन कर रहे थे ठीक है ना कन्नोज भी साशन में था पुश्य भूती लोग साशन में थे बहुत बड़े-बड़े साचक थे यहाँ पे चलो आगे बढ़ा जाए यह बताई है प्रतिस्थापन वस्तों की कीमतों वृद्धी होती है तो मांग वक्र पर क्या प्रभाव पड़ता है सब्स्टिट्यूट प्रड़क्ट अगर प्राइस बढ़ेगा तो मांग वक्र क्या होगा आउट वार्ट की तरफ शिफ्ट होगा कॉंस्टेंट रहेगा अच्छा देखो सिंपल सी बात यह है कि अगर मान लीजिए मैं आप लोगों से बोलू कि डिमांड और सप्लाई का कर्व कैसा तो यह देखिए यह डिमांड और सप्लाई के कर्व की बात कर रहे हैं इधर है प् अंटिटी की डिमांड बढ़ती है यानि की कोई विचेस सस्ती होने पर आप जादा खरीत और महेंगी होने पर कम मान लीजिए कि मार्केट में आइफोन की कीमत दस बारह हजार रुपए हो जाए तो लोग फिर कहें क्लिए अंड्रोइड खरी देंगा आइफोन ने खरी द कोका कोला अब पैपसी और कोका कोला में मान लीजिए कि पैपसी जो है ना पैपसी जो है वो पैपसी 10 रुपए की मिल रही है तो 10 रुपए की पैपसी और कोका कोला जो है कोका कोला 10 की जगा 15 रुपए का मिलने मिल जाए तो अब बताएए पहले कोका कोला 10 रुपए मिल था अब क्या है अब कोका कोला जो है कोका कोला 15 रुपय मिलने लगा तो जो कोका कोला पीने वाले लोग भी होंगे वो किधर जाएंगे पेपसी की तरफ कोका कोला नहीं पीएंगे और पेपसी का पेपसी पीएंगे अब देखिए कोका कोला के महंगा होने का मतलब कोका कोला क प्राइस बढ़ गया तो उसकी डिमांड क्या होगी कम हो जाएगी लेकिन पेपसी का प्राइस तो उतना ही है अब जो लोग कोका कोला पी रहे थे वो सब भी कोका कोला छोड़के पेपसी पी रहे है तो पेपसी की डिमांड क्या है पेपसी की डिमांड बढ़ चुकी है और बताये कर्व किधर जा रहा है बाहर की तरफ जा रहा है कि अंदर की तरफ आ रहा है कर्व बताये जल्दी यह जो पेप्सी के डिमांड बढ़ रही है इस डिमांड से यह कर्व बाहर की तरफ जा रहा है या अंदर की तरफ बताये बताये ठीक ना जल्दी बाहर की तरफ जा रहा है या अंदर की तरफ आ रहा है कर्व स्नेहा कह रही है जैपुर के महारणा प्रताप सिंग जी के बारे बता जी अरे जैपुर में नहीं थे महारणा प्रताप थे बढ़ावान महारनाप्रताप मुझे माफ करियेगा मेरे स्ट्स टूडेंट औरूसके बाद आपको जैपुर का कह रहे हैं आप उद्यपूर के थे इमसारी महरनाझी लफटे लेको बाहर की तरफ जा रहा है ना तो क्या हो जाएगा सही आंसर इसका सही अंसर क्या होगा सही एकनोम्स अंजो आप एकनोमिक समझ में आई आई आपको Estonia मैं कि नहीं यह पता जल्दी से ठीक तो समय अगई होगी अब आगे चलते हैं आगे चल कर ड्वैलिंग्स के प्रमान हमें कहां मिलते हैं कहां पर बताय जली है नो सैंतर राय गुपता लाइफ सेविंग ड्रग्स जो होते हैं वो इसेंशियल गूट्स के अंदर कद आ जाते हैं ठीक है जिनकी जो दिमांड है वो प्राइस पर डिपंड नहीं करती अगर मान लीजे एक्स ड्रग और वाई ड्रग एक दुसरे के प्रतिस्ताफ पर जनरली नहीं होते लेकिन ड्रग्स जाहा है चाह सस्ता लोग अपनी जान बचाने के लिए लेंगे ही लेंगे दवाइया खरी देंगे खरीुआ जानते हो कश्मीर की तरफ पीडविंगि का मतलब क्या होता है यह है कि देखिए नीजएक तरफ बढ़िया घर रूफटाब बनागर करके और इस तरह से रहना देख रहना बिनोध कि अच्छे से पूरा रहने सिस्टम बना रहते थे ओर एगे बढ़ा जाए एक और क्वेशन इमाछू कै कह रहा है कि rac上ी भरा जाता दो सब ciao हो गया है हाँ चलो आगे बढ़ा जाए एक और प्रश्ण है बताइए जल्दी से भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त का कारेकाल कितना होता है जो मुख्य चुनाव आयुक्त है उस मुख्य चुनाव आयुक्त के कारेकाल कितना होता है मुख्य चुनाव आयुक्त का कारेकाल जो होता है वो मुख्य चुनाव आयुक्त का कारेकाल कितना होता है एक बार जल्दी से बता दो वैसे तो आप सभी को पता है कि मुख्य चुनाव आयुक्त का कारेकाल कितना होगा तो ना मुख्चुनावायुक्त का कारेकाल कितना होगा तो देखिए एक बात तो स्तै है छाए साल या 65 वर्ष तक की उम्र जो भी पहले हो जाए उसी को मुख्चुनावायुक्त का कारेकाल कहते हैं जॉन मैनाड कीन्स नाम के एक व्यक्ति जिन्हें सबसे अधिक उनके आर्थिक सिध्धानतों यानि कीनियन सिध्धानतों के लिए जाना जाता है वो कौन से देश के निवासी हुआ करते थे स्वीडन के डेनमार्क के आस्ट्रेलिया के इंग्लैंड के इन्होंने इंप्लॉइमेंट प्रिंसिपल भी दिया है तो जॉन मैनाड कीन्स ने एक एंप्लॉइमेंट प्रिंसिपल दिया था और उसमें इन्होंने कहा था कि डिमांड के उपर dependent है यह जो रोजगार है वो मांग के उपर निर्भर करता है तो इसका मतलब यह है कि फिलिप्स का दिया हुआ कर्व सही हो जाएगा कि जब जब बिरोजगारी जो होती है बिरोजगारी इंफलेशन के आते ही कम होती है इंफलेशन के जाते ही बढ़ती है इनवर्स रिलेशन बता दिये थे वो आगे बढ़ें और एक और प्रशन है आप लोगों के in a Kelvin top on a scale Sun I'm going to some money pick ya get about a conflict if they take Anna who codified the first two laws of thermodynamics and deducted sorry deduced that the absolute zero of temperature is minus 273.15 degrees Celsius he was honored for this with their naming of Kelvin temperature scale they go minus 273.15 degrees Celsius beraber huta has zero degree Kelvin ये भी याद रखेगा 0-23 कर विन को माइनस 283.15 degrees Celsius कहते हैं आप अब बताये कौन था जिसने ऐसा दिया था ठीक ना कौन था जिसने ऐसा दिया था बताई जल्दी से क्या हो जाएगा सही अंसर दोस्तों एक बार जल्दी से एप डाउनलोड करो और एप कहां है तो याद रखेगा एप जो है ना वो एप ये देख लीजे आप लिंक लगी हुई है कॉमेंट सेक्शन में ब्लू कलर से यार कल मैं इतना रात में बताया तेरा 14 सो लोग मुझे देख रहे थे और एप डाउनलोड की है मातर 30 लोग आप लोग मेरी बात ही नहीं मानते मतलब इससे बदा चलता है कि जैसे हम फ्री में कॉंटेंट आपको दे भी रहे हैं उसके बावजूद आप अहसान फरामोशी कर रहे हैं हमारे साथ हमने का यार फ्री में कॉंटेंड देने के बातले कम से div grade डॉट कर लीजए और अंच्छान चाहंगे था रहें है बावजुद उसके अब डॉंड नहीं किया यार warrior rulers came from Purusha's arms the Vashya the commoners came from Purusha's thighs the Brahmanas priests came from Purusha's ears and the Shudra's or the labors of the servants came from Purusha's feet in Mr. Cons a point Gala da hai Kshatri Odaya Shasko good Patti Purushki baan se hoi vashya firam long got put the Purusha's ki cheese on sale Purusha thai se hoi a henna to kya sahi hai kya sahi to isma tino hai galat isma sirf si wala hai yewala galat hai aur yewala jo galat hai na yewala ki purusha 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 suktak me joh bhagwan prajapati hai unke mukh se brahmano kut pati hoi hai kiski mukh se brahmano kut pati hoi so yeh point aap loo ko yad rakhle na hai bata yeh jaldi se yaha par aagla prashna hai koon se harapan shahe matlab kis harapan yukkisthal par jutai wale shetra ke pramand mili hai jutai wale shetra ke pramand mohan jodlo ke chanhu dalo ke gover ka dhir kalibangan ya harappa se kaha par aisa khetibadhi bhi ki jati thi bata yeh jaldi plau halwal mil gaya wahan pere kya lagta hai aapko hal mil gaya plau auka siddhant mil gaya hai kahaan se mila hai toh iska sahih answer bhi dhek lije aap loog iska sahih answer honne waala hai kalibangan kalibangan ka matlab hota hai kalibangan ya ni black bangles chote kisahan aur mausmi mazdoor jiasse loog joh niyamit rup se garibhi dhari ke anndar or bahar hote hai unhye kis rup me wargi krit kiya jata hai occasionally poor churning poor always poor ya usually poor unhye kya kate people like small farmers and seasonal workers who regularly move in and out of property are categorized as kya category data unko bata yeh hmmm to deko deko yaad rakhle na unko kawansi category date a tonko category jodi jati hanko category jati hit churning workers ya churning poor ski deko dosto aek baat batao aapko agar maan lije aapis summer parka rhen tiyari or tiyari ke liye aapko karna hain badhia kama toh sabse pahle aap adda app download kar lije dhosto adda app joh hai yeh download karo gya aap kahaan se toh bhaiya blue color ki link up a comment section dhi hai click karke download karlo iska screenshot lelo henna iska screenshot lelo toh sabse pahle tohya bata duho aapko comment ki link joh hai comment section में सबसे उपर blue link सबसे उपर blue color ki link है ना comment section में सबसे उपर blue color ki link लगी हुई है तो उसे click करके ले लिजे और click करके जैसे ही लेंगे तो दोस्तों वहाँ पर आपको यह connect मिल जाएगा तो अड़र 247 app के अंदर home page में जाएगा community में explore group में और GSI नवदीप सर यहां से join कर लिजेगा ठीक है अब उसके अलावा दूसरा point जो आप सभी लोगों से discuss करना चाहते हैं वो क्या होने वाला तो वह यह होने वाला है कि भाई यह देखो सबसे important बात तो यह कि अगर आप लोग तैयारी कर रहे हो examination की और तैयारी करते करते आप लोगों को चाहिए कि आप लोग किसी एक ऐसे ना paid courses के साथ हमारे साथ जुड़ो जिसमें आपकी proper अपर तैयारी हो सके तो अड़ा 24-7 गूगल पर सर्च कर लेना या मोबाइल मैप इंस्टॉल करने के बाद उसमें और इस समय पर देखेगा all courses के अंदर जा करके SSC में पहुंचेगा SSC का महापैक है SSC के महापैक में चल रही है double validity आज ही है last double validity तो यह या double validity आप SSC के महापैक पर ले सकते हो याद रखे इसका price क्या है 2999 रुपए तो buy now कीजिए और buy now करने के बाद यहाँ coupon code लगा यह coupon code होने वाला है y263 जैसे y263 लगाओगे देखे 2769 का हो जाएगा बारा प्लस बारा महीने की वैलिडिटी वाला और साथी साथ यह भी बता दूँ आपको और साथी साथ यह भी बता दूँ कि जो coupon code है न वो यहाँ पर coupon code जरूर लगा लीजेगा और coupon code है y263 y263 चलिए फिर आगे बरते हैं और देखे जैसा की रात में फिर से मुलाकात होगी रात 9 से 12 रात 9 से 12 फिर मुलाकात होगी तो 9 से 12 आई यह जुड़िए और तावर तोल पढ़ाई करेंगे हम लोग आज एक नामिक्स और स्टाटिक जीके को हम लोग समझेंगे पढ़ेंगे ठीक है दोस्तों अगर एप से PDF डाउनल टच करके वेट करना, वेट करोगे तो लगभग 20-25 सेकंड में वो एप में PDF डाउनलोड हो जाएगी और फिर वहीं पे सामने ही आप्शन आ जाएगा कि उसको देख सकते हैं, ठीक ना, हो जाएगा, चलिए, फिलहाल धन्यवाद आप सभी का खयाल रखिये, जैहिंद कि अफे हैं, तो बवाद करना जाएगा बसे करना फ्लाएगा जाएगा हैं, ट्याएगों शेख सकते हैं, एक टो कि ये आईएगा़ा का जाएगागा वादागाया वेगैगा हैं, एक लाएगागा है।